वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कुछ बातें करना चाहूँगी। जिन लोगों को डायरेक्ट weight loss journey के बारे में जानना है वो यहाँ तक स्किप कर सकते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel. अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं तो मैं मदर सेंट्रिक वीडियो हर थर्सडे और सैटरडे इस चैनल पर लेके आती हूँ। So make sure you subscribe the channel and press the bell icon. So आज की वीडियो बहुत ही सिंपल है और टाइटल देख के आप समझ गए होंगे कि आज मैं अपनी weight loss journey के बारे में आपसे बात करूँगी। पहले मैं ये बता दूँ, बहुत लोगों को कन्फ्यूजन है मेरे ये वाला थंबनेल और वीडियो देख के कि इसमें मैंने weight loss के बारे में कोई बात नहीं की। यहाँ मैं डिस्क्लेमर दे दूँ कि ये वीडियो सी सेक्शन की रिकवरी कैसे हो इस पर है। उसमें मैंने ये बात ज़रूर बताई थी कि मैंने तेरह से चौदह किलो वेट लूज़ किया है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि वो वीडियो बेकार है, मैंने उस वीडियो पे कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं दी। वो वीडियो जिनका सी सेक्शन हुआ है उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जो सी सेक्शन होने के बाद इनिशियल एक हफ़्ता होता है उसमें आप अपने आप को कैसे तैयार कर सकते हो, अपनी बॉडी को कैसे बैक टू नॉर्मल लाइफ में, अपनी बैक टू नॉर्मल स्टेज में ला सकते हो, उस चीज़ के लिए मैंने बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स और अपने एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करें हैं। इसके थंबनेल में मैंने ये ज़रूर लिखा है कि मैंने तेरह के जी वेट लूज़ किया है, जो कि बिल्कुल सच है, बट वो वीडियो रिकवरी की है, ना कि मेरे weight loss journey की। अब मैं dream mum true पे पहली बार अपनी weight loss journey के बारे में डिटेल, अपनी डाइट, मैंने क्या किया और कैसे शुरुआत हुई, इन सब के बारे में आपसे बात करूँगी। आज ये जो वीडियो बन रही है ये प्रॉपर weight loss journey है मेरी। ये बात मैंने इसीलिए बोली क्योंकि बहुत लोगों का उस वीडियो पे कमेंट आया कि आपने weight loss के बारे में तो बता दिया, बट ये नहीं बताया कि मैंने कैसे शुरू किया या मैंने क्या-क्या किया। अगर आपका सी सेक्शन होने वाला है या हुआ है तो आपके लिए ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट वीडियो है, इसको स्किप मत करिएगा। इस वीडियो का लिंक आपको आई बटन में ऊपर और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और सबसे पहले कमेंट में ज़रूर मिल जाएगा। अगर आप चाहें तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको अपनी वेट जर्नी के बारे में बता दूं। मैं कभी भी स्लिम लड़की नहीं रही और अपनी कंसीव करने से पहले तक की जर्नी इस वीडियो में आपको मैं बता चुकी हूँ। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं आपसे कुछ बातें करना चाहूँगी। जिन लोगों को डायरेक्ट weight loss journey के बारे में जानना है वो यहाँ तक स्किप कर सकते हैं, और जो लोग मुझे अभी भी देख रहे हैं बिना स्किप करे हुए, तो मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। सबसे पहली बात, आप weight loss किस लिए कर रहे हो? इसलिए कर रहे हो कि आपको अच्छा दिखना है, क्योंकि ये आपको फील हो रहा है कि मेरी बॉडी अच्छी नहीं दिख रही, या इसलिए कर रहे हो कि आपका पार्टनर, आपकी सोसाइटी, आपकी सोशल लाइफ इस चीज़ से इम्पैक्ट हो रही है। आप चाहे न्यू मॉम हो, चाहे आप टू बी मॉम हो, चाहे आप अनमैरिड हो, चाहे आप एक टीनेजर गर्ल हो, चाहे आप एक मिड एज की लेडी हो, आपकी लुक्स आपके वेट से डिफाइन नहीं होती। बहुत ऐसी लेडीज़ हैं जो मोटी भी हैं, वो मोटी मैंने गलत वर्ड यूज़ किया, जो ओवरवेट भी बहुत अच्छी लगती हैं और जो अंडरवेट भी बहुत अच्छी लगती हैं। आपका कोर रीज़न ये नहीं होना चाहिए कि मुझे किसी सेकंड पर्सन को ये दिखाना है कि मैं अट्रैक्टिव बनने के लिए वेट लूज़ कर रही हूँ या वेट गेन कर रही हूँ। आपका कोर पर्पस आपकी हेल्थ, आपकी लुक्स जो आपको अच्छी नहीं लग रही, बस। किसी और के कहने पे या हमारी सोसाइटी के हिसाब से जो एक लेडी का thirty six, twenty four, thirty six वाला फिगर होता है या या जो एक न्यू मॉम होती है उन पे एक प्रेशर रहता है। आप एक ब्यूटीफुल फेज़ में हो। मैं अपनी बात करूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं ब्लेस्ड फील करती हूँ कभी-कभी हृदयांशी को जब मैं हंसते हुए देखती हूँ, उसकी ऐसी शरारतें देखती हूँ, वो मासूमियत देखती हूँ, तो मुझे आज तक आज तक मुझे ये चीज़ कभी फ़ील नहीं हुई कि मैं मोटी हूँ या मैं अभी भी प्रेग्नेंट लगती हूँ, या मुझे एक दो लोगों ने अभी भी टोका है कि क्या आपका प्रेगनेंसी का सेकंड ट्राइमेस्टर चल रहा है एंड ऑल। मैं अभी का इंसिडेंट बताती हूँ, बिल्कुल रिसेंट का, आठ अगस्त का। मैं कोविशील्ड की फ़र्स्ट डोज़ लेने गई थी। आ, इस पर भी मैं ये वीडियो बनाऊंगी कि मैं ब्रेस्ट फीड कराते हुए भी वैक्सीनेशन लगवानी चाहिए और उसके क्या रीज़न्स हैं और क्या बेनिफिट हैं। सो, मेरे को वहाँ पे थोड़ा वेट करना पड़ा, ऑल्दो मेरी मदर इन लॉ के स्कूल में ही वैक्सीनेशन लग रही थी तो मैं वहीं गई, ऑब्वियस सी बात है, लाइन वाइन से थोड़ा बचने के लिए। वहाँ पे जिन्होंने वैक्सीनेशन लगवानी थी, रजिस्टर रजिस्ट्रेशन कर रहे थे, तो उन्होंने मुझसे ये बात पूछी कि आपका कौन सा मंथ चल रहा है। मैंने तेरह से चौदह किलो वेट लूज़ किया है अपनी डिलीवरी के बाद, और मेरी डॉटर सात महीने की है। मैं full of energy, full of motivation और इतने एंथुजियाज़म के साथ इस चीज़ को बोलती हूँ कि मैंने तेरह के जी वेट लूज़ किया है, और अचानक से मेरे सामने कोई आता है और मुझे बोलता है कि आपका कौन सा मंथ चल रहा है। This was like oh shit, मैं अभी भी इतनी मोटी लग रही हूँ। बट एक सेकंड के अंदर, लिटरली एक सेकंड के अंदर, मैं ये कोई अपनी प्रेज़ नहीं कर रही, ना झूठ बोल रही हूँ, एक सेकंड के अंदर ही मेरे को वो जो थॉट था वो था कि यार वो तेरह के जी भी होता अगर मेरे में तो मेरे को तो ये कह ही देते कि आपकी डिलीवरी कब है।
मतलब इस चीज़ को है ना नेगेटिव वे में मत लो, पॉजिटिव वे में लो। मैंने उन्हें सारी अपनी बात बताई कि मैंने तेरह किलो लूज़ किया है वेट, मैं इस पर वीडियो बनाने वाली हूँ, मैं यूट्यूबर हूँ और मैंने उनसे अपना चैनल सब्सक्राइब करवाया कि मैं आपको अपनी पूरी वीडियो दिखाऊंगी और आप देखना <laughs> कि मेरी कितनी मेहनत है। उसके बाद आप ये बात प्लीज़ किसी और को मत बोलना। इसलिए नहीं कि मुझे बुरा लगा, इसलिए कि न्यू मॉम्स के ऊपर ना बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी और एक सोसाइटी का सोसाइटी का एक प्रेशर सा होता है कि तुम नई माँ हो, तुम्हें अपने बेबी को छोड़ के जिम नहीं जाना चाहिए, तुम नई माँ हो, तुम्हें अपने बेबी को छोड़ के एक्सरसाइज के लिए या मी टाइम नहीं निकालना चाहिए। बहुत लोग इस चीज़ को बहुत ही गलत नज़रिए से देखते हैं। और या तुम एक मदर हो तो तुम अभी भी प्रेग्नेंट दिख रही हो, सी सेक्शन हुआ है फिर तुम आ, मतलब इतनी मोटी दिख रही हो। मैं कभी भी इतनी आ, <laughs> मोटी नहीं थी और ना मैं आज भी नहीं हूँ। मैं तब भी नहीं थी जब मेरा वेट सेवेंटी फाइव था, मैं तब भी नहीं थी आज जब मेरा वेट सेवेंटी वन है। और मतलब कुछ भी ये जो चीज़ें हैं ना, ये जो टर्म्स हैं, मोटा होना एंड ओवर वेट होना, ओवर साइज़ होना, एक न्यू मॉम को ये बोलना कि आपका कौन सा मंथ चल रहा है, इन चीज़ों से ऊपर उठ जाओ। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो लिटरली मेरी आंखों में देख के ये बात सुनो, जो मैं बोल रही हूँ उस पर फोकस करो। आप एज़ इंडिविजुअल, आपकी इमोशनल हेल्थ आपके ऊपर है। आप एज़ इंडिविजुअल बहुत सुंदर हो। आप उस बॉडी के बारे में गलत सुनने की हिम्मत कैसे कर सकते हो जिस बॉडी ने आपका नौ महीने साथ दिया, जिस बॉडी ने आपको हेल्दी रखा, आपके बेबी को हेल्दी रखा और उसके बाद आपकी नॉर्मल या सिजेरियन डिलीवरी करवाने के बाद भी आपको इस लायक बनाया कि आप weight loss के बारे में सोच रहे हो। जो बेड पे पड़ा हुआ है ना वो नहीं सोच सकता। तो उसके बाद अब इस बॉडी के बारे में जिसने इतना साथ दिया, बहुत कॉम्प्लिकेशंस आती है प्रेगनेंसी में, कभी ऑब्स्टेटिक कोलेस्टेटिस तो शायद बहुत ऐसी चीज़ है जो बहुत छोटी है, बहुत लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। जो लोग आईवीएफ कराते हैं, जो लोग बहुत ऐसे टर्म्स होते हैं, मैं मेडिकल फील्ड से नहीं हूँ इसलिए मैं नहीं बता पाऊँगी। और मतलब प्रेगनेंसी आसान नहीं है, आपकी बॉडी ने आपका इतना साथ दिया और आप किसी ऐसे पर्सन से जो शायद आपकी लाइफ में इतना इन्वॉल्व नहीं है, आपकी लाइफ में आ, कोई एग्जिस्टेंस नहीं है, आप उसकी एक छोटी सी स्टेटमेंट से अपनी बॉडी को टॉर्चर करना शुरू कर दो तो इसमें कोई और गलत नहीं है, इसमें आप गलत हो।
सो uh, <laughs> ये मैं थोड़े uh, उसमें बह गई इमोशंस में, बट हाँ मेरे को इस चीज़ का बिल्कुल भी बुरा नहीं लगा और इस चीज़ को मैंने एज अ चैलेंज लिया। मैं बताऊं, मैंने ये चीज़ सोची है कि मैं और थोड़ा पाँच या दस किलो वेट लूज़ करूँगी। कोई टारगेट नहीं है, बिल्कुल कोई टारगेट नहीं है कि मुझे ओहो ये बिकनी बॉडी में ही आना है एंड ऑल एंड ऑल। मेरा कोई ऐसा टारगेट नहीं है। मैं जस्ट इसीलिए थोड़ा सा वेट अपना लूज़ करना चाहती हूँ बिकॉज सी सेक्शन के बाद मुझे फ़ील होता है कि आपकी बॉडी मेनली आपका ये जो फ्रंट कोर एरिया होता है ये बहुत ज़्यादा वीक हो जाता है। मुझे ये बात फ़ील होती है कि जब मैं और पाँच दस साल बाद अपनी बॉडी इमेजिन करूँ तो वो फुल ऑफ स्ट्रेंथ और एनर्जी होनी चाहिए, ना कि ऐसे कि मैं कह रही हूँ मेरी पीठ में दर्द हो रही है, मेरा सिर दर्द हो रहा है, मेरे पैरों में हिम्मत नहीं है। मैं अपनी लाइफ टू द फुलेस्ट जीना चाहती हूँ, इसीलिए मैं वेट लूज़ कर रही हूँ, इसीलिए मैं एक्सरसाइज कर रही हूँ, इसीलिए मैं अच्छा खा रही हूँ। नॉट बिकॉज इसीलिए कि मेरे पास कोई थर्ड पर्सन आता है और ये कहता है ओहो तेरा तो मंथ चल रहा है या तुम्हारी डिलीवरी कब है एंड ऑल एंड ऑल। मेरे को किसी की बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे बचपन में भी कोई कहता था कि तू आ, और लड़कियों से ज़्यादा मोटी है या हैवी है। मैं आप मैं आपको इन वीडियोस में अपनी प्रेगनेंसी से और शादी से पहले की weight loss journey के बारे में बता चुकी हूँ। मेरे को पीसीओडी भी हो गया था, तो उस वजह से भी मेरा वेट काफ़ी हाई था। अब मैं किस सिचुएशन से गुज़र रही हूँ, ऊपर से मेरे पास कोई आके ये बोले कि तू मोटी है एंड उसके बाद मैं इस चीज़ को बुरा मान के बैठ जाऊँ, दैट इज़ नॉट राइट. ये मुझे बिल्कुल बात ठीक नहीं लगती। एटलीस्ट अगर मेरी फैमिली है, मैं Dream Mum True के चैनल को एक फैमिली मानती हूँ, जितने लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, मेरी आ, प्यारी प्यारी फ्रेंड्स हैं, मैं उनके दिमाग में ये चीज़ डालना चाहती हूँ कि आपका वेट कितना भी है, चाहे आप सेवेंटी, एट्टी, नाइन्टी और शायद हो सकता है उससे ऊपर भी हो, कोई भी सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं, मेडिकल इश्यूज़ हो सकते हैं, इमोशनल इश्यूज़ हो सकते हैं। और कभी-कभी हमारे जैसी हाउसवाइफ को या बीइंग अ गर्ल, हाउसवाइफ तो आ, फिर भी अलग बात है, कोई पढ़ रहा है, किसी की कोई सिचुएशन है, कोई हाउसवाइफ है, अपने लिए टाइम नहीं मिलता। इस चैनल का मेन मेरा मकसद यही है कि मैं एक छोटी सी ऐसी फैमिली बना पाऊँ जिससे मैं जो सीख रही हूँ उनको मैं समझा पाऊँ और मैं उनसे साथ-साथ सीख पाऊँ। तो <laughs> ये तो थोड़ा ज़्यादा सीरियस हो गया मामला, ये तो मैं लेक्चर सा देने लग गई। तो इन सब चीज़ों को छोड़ के अब मैं weight loss की तरफ आती हूँ। सो, अब मैं आपको अपना वेट का अपडेट दे देती हूँ। जिस दिन मैंने कंसीव किया था उससे पहले जो मुझे मेरा लास्ट वेट याद है वो था सेवेंटी सिक्स के जीज़। जिस दिन मेरी डिलीवरी हुई उससे एक घंटा पहले मेरे फ़ाइल में जो मेरा वेट मेंशन है वो है एटी फाइव प्लस के जीज़।
और मैं एक हफ़्ते बाद अपनी डिलीवरी के गई थी अपने डॉक्टर के पास, जो वो स्टिचेस का रिमूवल वगैरह होता है, वो स्टेपलर स्टिचेस थे, तो उनका एक हफ़्ते का टाइम होता है, फिर हमें डॉक्टर के पास विज़िट करनी होती है। आप इस वीडियो में देख सकते हैं। उस दिन जो मेरा वेट लॉग हुआ था वो हुआ था चार केजीज़ कम, यानी उस टाइम पे मेरा वेट एक हफ़्ते के अंदर 81 केजीज़ था। उस दिन से आज तक जो मेरा अब करंट वेट है वो है 71.7 केजीज़। सो ये एक बहुत ही लंबी जर्नी है। इसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें ऐसी की हैं, बहुत सारी डाइट का ख्याल और इनिशियल डेज़ में ख्याल और ये सब चीज़ें करी हैं। आज मैं आपसे वो बात करूँ। यहाँ मैं आपको फिर से एक बार याद दिला दूँ, अगर आपका सी सेक्शन हो रहा है या होने वाला है तो ये वाली वीडियो ज़रूर देखिएगा। ये वाली वीडियो रिकवरी के ऊपर है, ये वाली वीडियो weight loss journey के ऊपर नहीं है। इस वाली वीडियो में मैं आपसे अपनी weight loss journey के बारे में बात करूंगी और फर्स्ट फोर्टी डेज़ में मैंने क्या डाइट ली थी उस बारे में बात करूंगी। इस वीडियो के अगले पार्ट में मैं आपसे बात करूंगी कि तब से अब तक मेरी ऐसी क्या डाइट रही है जो मैंने तेरह से चौदह किलो के बीच में वेट लूज़ किया है। यहाँ मैं आपको दो तीन टिप्स देना चाहती हूँ। अगर आपकी डिलीवरी हो चुकी है और कुछ टाइम हो गया है, अगर टाइम नहीं हुआ है तो मैंने बहुत वीडियोस बनाई हुई हैं। अगर आपके इनिशियल डेज़ चल रहे हैं, आपका जापा टाइम चल रहा है, आपकी डिलीवरी होने वाली है, तो आप वो वीडियोस देख के पहले ही प्रिपेयर हो जाओ कि आपको अपने लिए क्या-क्या चीज़ें इकट्ठा करके रखनी है और क्या-क्या तैयारियां हैं जो पहले से करके रखनी है। क्योंकि सी सेक्शन के बाद मोस्ट ऑफ द केसेस में ऐसा होता है कि बॉडी को बिल्कुल हिलाने तक की हिम्मत नहीं होती और ये बिल्कुल फैक्ट है। अगर आपका सी सेक्शन नहीं हुआ तो मैं आपको डरा नहीं रही। मेरे साथ ऐसा सिचुएशन था कि मुझे एक कंधे से मेरी सिस्टर इन लॉ उठाती थी और दूसरे कंधे से मेरे हस्बैंड उठाते थे और वो मुझे टॉयलेट तक लेके जाते थे और वो लोग बाहर खड़े रहते थे कि कब मैं आवाज़ मारूंगी और कब वो मेरे को सीट से उठा के नीचे लेके आएंगे। ये तीन दिन तक मेरी हालत रही है और ये तीन दिन मैं लाइफ में अपने कभी नहीं भूल पाऊँगी। सो, आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो तैयारी करके एडवांस में रखनी चाहिए, क्योंकि मेरे पास केटरिंग करने के लिए, नर्चरिंग करने के लिए मेरी फैमिली है। क्या पता आप ये वीडियो देख रहे हैं, आप अपनी सिचुएशन खुद जानते हैं, तो आप इन वीडियो पे एक बारी निगाह ज़रूर मारिएगा। अब बात करते हैं पहले फोर्टी डेज़ में हमें क्या-क्या ऐसा खाना चाहिए जो हमारी बॉडी में स्ट्रेंथ बनाए, जिसकी वजह से हमारा weight loss भी हो, हमारी बॉडी में सी सेक्शन के बाद जो भी बचा कुचा जिसे हम गंदगी बोलते हैं वो पीरियड्स के थ्रू या डेट के थ्रू बॉडी से बाहर निकल जाए, यानी जिसे गर्म चीज़ें बोली जाती हैं। और मैं अपनी बातें बताऊंगी कि मैंने क्या-क्या खाया। चौदह जनवरी को मेरा सी सेक्शन हुआ था, मकर संक्रांति वाले दिन।
सो, पहले तीन दिन यानी चौदह, पंद्रह, सोलह और सत्रह की सुबह तक मैं हॉस्पिटल में थी। उस टाइम पे भी मेरे को अजवाइन का का गर्म पानी दिया गया था जो कि हॉस्पिटल वालों की तरफ से प्रोवाइड हुआ था। और मैंने बहुत माइल्ड सा सूप और दो तीन चम्मच दलिया और ये सब चीज़ें खाई थी, बिकॉज़ एक दिन तो आपको वैसे ऑब्जर्वेशन में रखते हैं और फिर आपकी बॉडी में इंजेक्शंस के थ्रू प्रॉपर खाना या प्रॉपर फ्लूइड्स जा रहे होते हैं, जिस वजह से आपको भूख नहीं लगती। तो आपको बाय माउथ डॉक्टर्स कुछ इनिशियल डेज़ तक ज़्यादा खाना पीना नहीं देते। तो तीन दिन तक तो मैं ये बात बोल सकती हूँ कि मैंने खाना खाया ही नहीं है एक तरीके से। सो, उसके बाद जब मैं अपने घर आई तो जो मेरी कुछ डाइट रही थी वो काफ़ी घी वाली रही थी। मैं ये नहीं बोलूँगी कि सी सेक्शन के बाद मैंने घी नहीं खाया, मैं आपको इस वीडियो में भी बता चुकी हूँ। हर चीज़ की क्वांटिटी ज़रूरी होती है। जब मैं अपने हॉस्पिटल से निकली थी और जब मैं अपने घर पहुँची थी तो मुझे डॉक्टर ने ये बात बोल के भेजी थी कि आप घी मत खाना, आपके स्टिचेस में आ, पस आ जाएगी या कोई दिक्कत हो जाएगी। पर ये जो हमारे दादी नानी वाले नुस्खे होते हैं ना, इन पे थोड़ा ट्रस्ट करना बनता है। सो, मेरी मदर इन लॉ ने मेरी बिल्कुल नहीं सुनी उस टाइम पे। मैं भी बहुत डरी हुई थी बिकॉज़ एक आ, नया एक्सपीरियंस था, बिल्कुल बॉडी में हिम्मत नहीं थी और बहुत मिक्स्ड फीलिंग थी, अपने भरोसे पे नहीं थी मैं। आ, मतलब मैं पूरे तरीके से दूसरों पे डिपेंडेंट थी, जस्ट ऑपरेशन हो के हटा था। सो, जो मैंने सबसे पहला मील मैं कहूँगी जो मैंने घर आते ही लिया था वो थी सिंपल मूंग की दाल की खिचड़ी, जिसमें सिर्फ नमक और घी के अलावा, खिचड़ी के अलावा कुछ भी नहीं था। और स्टिचेस के बाद कहते हैं कि दूध नहीं देते, तो मैं चाय की एडिक्ट हूँ, मेरे को चाय के बिना नहीं रहा जाता। सो, मैंने तीन दिन से चाय नहीं पी थी, तो मेरी मदर इन लॉ ने दूध में आधे से भी छोटा सा चम्मच डाला था चाय पत्ती का। सो, मेरी मदर इन लॉ ने मेरे को आधे से भी छोटे चम्मच की चाय पत्ती की चाय बना के दी थी। और वो चाय भी नहीं थी, वो बस दूध था जिसका कलर थोड़ा चाय जैसा था। सो, मैंने ग्लास भर के वो दूध और वो खिचड़ी ली थी तीन दिन बाद। एंड उसके बाद मेरे को जो मेरी डाइट उसके बाद से जो स्टिचेस खुलने तक रही थी वो थी आ, हमारे, मैं बनिया फैमिली से बिलोंग करती हूँ, तो हमारे यहाँ पे बोला जाता है उसे पाथ, पी ए टी एच। मैं उस टाइम पे इतनी ज़्यादा स्टेबल नहीं थी कि मैं एक भी दिन फ़ोटो ले पाऊँ। वो कुछ नहीं होता, बहुत सारे जिसे हम ड्राई फ्रूट्स बोल लीजिए, मगज बोल लीजिए, मतलब उसमें दुनिया भर की चीज़ें थी। और मतलब बादाम, किशमिश, अखरोट, आपके पम्पकिन सीड्स और मतलब जो ड्राई फ्रूट्स का आप नाम सोच सकते हो वो उसमें था, और वो पानी में और गुड़ में बना हुआ था। वो एक ब्लैक कलर का थोड़ा सा सेमी लिक्विड टाइप का एक खिचड़ी कह लीजिए उसे, कुछ कह लीजिए, पर वो पूरी तरीके से ड्राई फ्रूट में और पानी में थी, क्योंकि सी सेक्शन के बाद दूध नहीं देते, इसलिए मेरी मदर इन लॉ ने वो पानी में बनाया था। सो, वो एक कटोरी खाने के बाद मतलब मुझे ऐसा फील होता था, मैं कभी मीठा नहीं खाती, मैं कभी मीठे की एडिक्ट नहीं रही, मुझे मीठा कभी पसंद नहीं रहा। बट मैं अपने जापे टाइम में ये सोच के बैठी थी, जो मेरी मदर इन लॉ या मेरी मदर कहेंगी मैं वो चुपचाप करूँगी, क्योंकि मुझे बेड से जल्दी से जल्दी खड़ा होना है। तो उसे वो पात मैं दिन में तीन बार ही खाती थी। एक तरीके से ड्राई फ्रूट्स थे वो, जिसे मैं ठूस ठूस के खाती थी। वो घी में बने हुए थे और उसमें गुड़ डला हुआ था, उस वजह से वो काफ़ी हैवी होते थे। तो मुझे पर फिर भी ज़बरदस्ती दो दो तीन तीन बारी खिलाए जाते थे कि इस टाइम पे बॉडी को बहुत ज़रूरत है, आप एक बहुत मेजर ऑपरेशन से हो के निकले हो एंड ऑल। देन उसके बाद मेरे को जब भी भूख लगती थी तो मुझे पहले सात दिन तक सिर्फ खिचड़ी और पात ही दिया गया है। पानी मैंने नॉर्मल बिल्कुल नहीं पिया। मैंने अजवाइन का, सौंफ का, गुड़ का और साथ में उसमें जीरे का वाटर है। आ, ये एक तरीके के फ़ैट कटर ड्रिंक है। जीरे में प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई वो बहुत अच्छी बनाती है। अजवाइन इतनी गर्म होती है कि वो आपकी बॉडी से जितनी भी गंदगी, जिसे हम बोलते हैं, सी सेक्शन के बाद भी कुछ ब्लड क्लॉट्स हैं जो हमारी बॉडी में रह जाते हैं, वो पीरियड्स के थ्रू निकलते हैं। अगर आपकी डिलीवरी हो चुकी है तो ये बात आप बहुत अच्छे से जानते होंगे कि पहले फोर्टी डेज़ बहुत पीरियड्स की फ़्लो होती है, बॉडी से गंदगी निकाली जाती है। सी सेक्शन के बाद भी मुझे फोर्टी डेज़ तक पीरियड्स हुए थे एंड uh, उस टाइम पे बॉडी मतलब बहुत ज़्यादा मेरे को फ़्लो हो रही थी। मेटर्निटी पैड्स वगैरह सब कुछ मैंने यूज़ किया था। ऐसा नहीं है कि सी सेक्शन के बाद पीरियड्स नहीं होते या बॉडी में से वो पहले ही ब्लड फ्लश आउट कर लेते हैं तो आपको ज़रूरत नहीं पड़ती। सो, मेरे पहले सात दिन माइनर घी में, मतलब एक घी एक प्लेट में मेरे को जो घी मिलता था वो दो ढाई चम्मच होता था, और मतलब खिचड़ी है एक कटोरी, उसमें दो ढाई चम्मच घी है। वो घी भी मेरी मदर इन लॉ ने अजवाइन का बनाया था, स्पेशली घी के अंदर अजवाइन डाल के उसे भूना, बहुत अच्छे तरीके से भूना। और मेरे जितने भी खाने में मैंने फ़र्स्ट थ्री मंथ्स मेरे जितने खाने आ, मैंने खाए हैं, कोई खिचड़ी, कोई दाल, कोई सब्जी, ए टू जेड, उसके ऊपर मैंने वो अजवाइन वाला घी खाया है। और मैंने रोटी के ऊपर बहुत सारा लगा लगा के खाया। मैंने वेट के बारे में बिल्कुल नहीं सोचा। इस टाइम पे मेरी प्रायोरिटी मेरी हेल्थ थी, इस टाइम पे मेरी प्रायोरिटी मेरी बेबी थी।
सो, जब मेरे स्टिचेस के लिए मैं गई, मैं बहुत डरी हुई थी उन सात दिन। मुझे ये लग रहा था कि मैं प्रेशर में आके घी तो खा रही हूँ, ऐसा ना हो कि मेरे स्टिचेस खुल जाएं, क्योंकि डॉक्टर सबसे पहली चीज़ जो यही बोलते हैं कि आपके स्टिचेस खुलने के चांस हैं अगर आप घी खाओगे तो। तो मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा था, पर जब मैं अपने स्टिचेस रिमूव करवाने गई तो मेरी <laughs> डॉक्टर ने मुझे कॉन्फिडेंस दिया कि ये तुमने सही करा कि घी खाया, और ऐसे डॉक्टर्स बहुत कम होते हैं। और क्वांटिटी अगर तुम अपनी प्रपोर्शन सही रखो तो सब कुछ खाओ, कोई दिक्कत नहीं है। उन्होंने उसी दिन से मुझे सॉलिड्स खाने के लिए बोल दिया था, फ्रूट्स खाने के लिए बोल दिया था, बट हमारे कुछ ट्रेडिशंस, हमारे कुछ बड़े ऐसे होते हैं जो डॉक्टर से कहीं ज़्यादा जानते हैं। तो जब मैं वापस आई अपने मेरे सात दिनों के बाद, तो <laughs> जो मेरी मदर इन लॉ है उन्होंने घी की क्वांटिटी डबल कर दी थी। डबल कर दी थी यानी मतलब एक प्लेट में चार चम्मच घी है और मैं उसे रिपीट मोड में या तो पात खा रही हूँ। उस टाइम पे मेरी मदर लड्डू बना के लाए थे, आ, जो आपके वो वाले लड्डू होते हैं, पंजीरी के लड्डू, वो पंजीरी बनाई थी। तो मेरा बस यही सब कुछ चल रहा था, मेरे कोई फ़िक्स टाइम नहीं थी, मुझे जब भूख लगती थी। मैंने पंद्रह बीस दिन रोटी नहीं खाई, मैंने अन्न नहीं खा के देखा कि क्या होता है, और मैं चुपचाप जो मुझे मिलता था मैं वो खाती थी। कभी मेरा अगर बहुत ज़्यादा मन कर रहा है तो चाय के साथ मैंने एक आधा रस ले लिया, और वो भी मुझे पहले एक कटोरी वो दी जाती थी, पात दी जाती थी कि मैं ख़त्म करूँगी तो मुझे चाय मिलेगी एंड मेरे को उसके साथ तब रस मिलेगा। तो मेरे कुछ पहले बीस दिन ऐसे ही गए। मैं अपनी वीडियोस में आपको ऑलरेडी पहले भी बता चुकी हूँ कि मेरे दोनों टाइम मुझे देखने पड़े अपने घर पे। मैंने जापे का टाइम अपने पंजाबी कल्चर में भी देखा है जो मेरी फैमिली का है, और अपने बनिया कल्चर में भी जो मेरे इन लॉज की फैमिली का है। सो, उस टाइम पे जब मैं अपने घर गई तो भी मेरे को प्रॉपर मेरी रोटी शुरू नहीं हुई। हमारे पंजाबी में, अगर आप लोग पंजाबी हैं तो इस चीज़ जानते होंगे, एक रोटी बनाई जाती है स्पेशल जच्चा के लिए जिसे बोली जाती है लाई पाई रोटी। अगर आपको ये पात, ये कसार और ऐसी जो भी रेसिपीज़ मैंने अब तक अपने फोर्टी डेज़ के उसमें जापे में खाई है और इवन तीन महीने तक खाई है, मेरी मदर और मदर इन लॉ ने मुझे तीन महीने तक खिलाई है, तो वो आ, उसे बोलते हैं लाई पाई रोटी। वो एक रोटी बनने में फोर्टी टू फोर्टी फाइव मिनट्स लगते हैं। उसे बनाने का तरीका बहुत ज़्यादा स्पेशल होता है, तभी इतना टाइम लगता है, ऑब्वियस सी बात है। सो uh, so, मेरी mother, mother in law, sister in law ये सारी वीडियोस देखती हैं, आपका एक एक कमेंट पढ़ती हैं। सो, आप अपने कमेंट्स में <laughs> ये बात ज़रूर बोलिए कि हमें सारी रेसिपीज़ चाहिए। मैं कोशिश करूँगी इन सारी चीज़ों की रेसिपीज़ भी आपके साथ जल्दी से जल्दी शेयर करूँ। सो, uh, मैं बीस दिनों बाद ही अपने uh, मायके में यानी अपने फैमिली में चली गई थी। तो मैंने वो लाई पाई रोटी और पंजीरी वाले लड्डू, सूखी पंजीरी, मतलब आप ये कह लो कि मेरी डाइट में ड्राई फ्रूट्स फर्स्ट फोर्टी डेज़ में बहुत रहे हैं। सो, मैं आप लोगों को यही चीज़ सजेस्ट करूँगी, सबका फाइनेंशियल बैकअप इतना अच्छा नहीं होता, टचवुड फ़िलहाल मेरा मेरी फैमिली ने करा, बहुत लोग हैं जो लोग नहीं अफोर्ड कर सकते, बट आपको एक छोटी सी बात बताना चाहूँगी, आप ज़िंदगी भर परेशान हो के एलोपैथी दवाइयाँ खा के रहना चाहते हो, या जब आप प्रेग्नेंट हो या जब आपकी डिलीवरी हुई है, जब आपकी बॉडी को केयर की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, उसमें आप थोड़ा बहुत इन्वेस्ट करो। I know सबकी बहुत अलग अलग सिचुएशंस होती हैं, बहुत अलग अलग प्रायोरिटीज़ होती हैं, बहुत अलग अलग ऐसी सर्कमस्टांसेस होते हैं जो शायद ये वीडियो देखते हुए सोचेगा कि भाई आपका कहना ठीक है, सही है, बट आपको नहीं पता हमारी सिचुएशन क्या है। मैं फिर भी आपसे रिक्वेस्ट करूँगी, हाँ ये रिक्वेस्ट ही है कि जितना आप अपने आप को नर्चर कर सकते हो इस टाइम पे, अगर आपकी अगर आप वर्किंग हो, वर्किंग नहीं हो, आप अपने हस्बैंड से बात करिए कि ये फर्स्ट फोर्टी डेज़ आपकी आगे की लाइफ डिसाइड करेंगे, आपके आगे की हेल्थ डिसाइड करेंगे, तो इसे बहुत सीरियसली लीजिएगा। सो, मैं आपको अपना पूरा फर्स्ट फोर्टी डेज़ का हिसाब बता देती हूँ कि मैं कैसे किस टाइम पे खाती थी। मैं उस टाइम पे इनिशियल लेवल पे ब्रेस्ट फीडिंग के वक्त मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगती थी, तो मैं ब्रेस्ट फीडिंग करवाते वक्त भी खाती थी और उसके बाद भी खाती थी। मुझे बहुत ज़्यादा ऐसा लगता था कि मेरी बॉडी से एनर्जी ड्रेन हो रही है ब्रेस्ट फीड करवाते वक्त। सो, उस टाइम पे मैं कसार आ, कसार होता है ड्राई पंजीरी, जिसे मेरे यहाँ पे कसार बोला जाता है, एंड uh, पंजीरी के लड्डू आपको पता है वो गोंद वोंद में मिल के प्रॉपर इतने बड़े बड़े लड्डू बनाए जाते हैं। तो मेरा एक लड्डू खाने के बाद मुझे ऐसा लगता था मैं दो तीन घंटे के लिए फुल हो गई। वो एक लड्डू मेरी मदर इन लॉ ने इतना बड़ा लड्डू बनाया था और मेरे पास वो लड्डू का डब्बा भर के रखा हुआ था। मेरे पास नमक के ड्राई फ्रूट्स रोस्ट कर रखे थे, नमक के एज इन नॉर्मल कढ़ाई में बिना घी के मखाने, बादाम और बहुत तरीके के ड्राई फ्रूट्स वो सारे नमक में रोस्ट कर रखे थे। तो मेरे पास वो भी ऑप्शन था कि मुझे जब भी क्रेविंग होती थी मैं बस वो डब्बा उठाती थी, उसमें थोड़े बहुत ड्राई फ्रूट खा लेती थी। मेरे पास खिचड़ी का ऑप्शन था, मेरे पास चाय का ऑप्शन था, मेरे को पाथ का ऑप्शन था मेरे पास। सो, मेरा कोई ऐसा टाइम फिक्स नहीं था, पर फर्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव डेज़ जब तक मैं अपने लॉज में रही हूँ तब तक मैंने रोटी नहीं खाई। तो जब मैं अपने घर गई तो वहाँ पे प्रॉपर एक जो जच्चा के लिए जो रेसिपीज़ होती हैं, डाइट होती है, वो बिल्कुल अलग होती है। वहाँ पे पंजीरी के लड्डू और ये ड्राई फ्रूट्स और पाथ मैंने कंटिन्यू करा, मेरी मदर ने भी बनाया बिकॉज़ उनको भी ये बात पता ही थी कि ये कहीं ना कहीं बॉडी को स्ट्रेंथन कर रही हैं।
एंड uh, मैंने जो वहाँ पे एक्स्ट्रा चीज़ खाई वो थी वो लाई पाई रोटी, जिसे बनाने में forty to forty five minutes लगते हैं। उसका कुछ कॉन्सेप्ट ऐसा होता है कि वो तवे पे एक ही हिस्से से बनाई जाती है और बहुत देर तक ठंडे तवे पे, फिर उसे तवे को गर्म करा जाता है, फिर ठंडा होता है, फिर गर्म होता है। तो उसकी प्रिपरेशन में मतलब एक एक रोटी ही इनफ थी मेरे लिए वो। एंड वो प्रॉपर ऐसी होती थी कि मैं उसे उठाती थी तो उसमें से नीचे घी टपक रहा होता था। वो इतनी आ, मतलब घी में लदी पदी सी रोटी होती है, इसीलिए उसे बोलते हैं लाई पाई रोटी, यानी घी में बिल्कुल टपकती हुई। सो, मैंने वो स्टार्ट कर दी थी। मैं दिन में सबसे पहला जो मील लेती थी वो एक रोटी और साथ में एक कप एक कप भरकर चाय, चाय वही दूध के अंदर जो पत्ती लगा के मिक्स करनी। एंड फिर उसके बाद मुझे जब भी भूख लग रही है उस टाइम पे मेरे को अंगूर की बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो रही थी। मुझे नहीं पता, मेरे को पूरी प्रेगनेंसी में ऐसी कोई क्रेविंग नहीं हुई, बट अंगूर, सेब और केलों की बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो रही थी। तो मैंने मतलब अंगूर बहुत खाए हैं एंड और केले मैं ज़्यादा नहीं खाती थी बिकॉज़ ब्रेस्ट फीड में ये बात बोलते हैं कि इनिशियल डे में बच्चे को कफ़ हो जाता है। ये बात मुझे मेरे बड़ों ने बोली, इसका मेरे पास कोई लॉजिक नहीं है, इसलिए मैंने ट्राई भी नहीं करा कि हृदयांशी को कोई भी दिक्कत ना हो, बट मुझे क्रेविंग बहुत ज़्यादा होती रही। सो, फिर उसके डेढ़ दो घंटे बाद तक मेरी मसाज वाली आंटी आ जाती थी, तो मेरी मसाज के टाइम पे भी मुझे कुछ ना कुछ चाहिए होता था। और मैंने बिल्कुल ये चीज़ नहीं सोची कि मेरा दस किलो बढ़ जाएगा, मेरा बीस किलो बढ़ जाएगा। उस टाइम पे मुझे पता था कि मैं नहीं खाऊंगी तो मेरी बॉडी क्रेव करेगी एनर्जी के लिए। मैंने बिल्कुल नहीं सोचा कि मैं आज इतना घी खा रही हूँ तो कल मैं अपना वेट लूज़ कैसे करूँगी या सी सेक्शन के बाद वेट लूज़ नहीं होता, मैं ठीक है देखी जाएगी, मैंने बिल्कुल नहीं सोचा। और मैंने तेरह किलो वेट लूज़ कर लिया यही सब कर करके। तो मतलब मेरे बताने का मतलब ये है कि ये चीज़ें आपकी बॉडी में लगती हैं, आपको स्ट्रेंथ देती हैं, ना कि आपका वेट बढ़ाती हैं। अगर आप सी सेक्शन के बाद ये सोचो कि अब मैं कुछ भी नहीं करूँगी, अब तो मेरा वेट बढ़ना ही बढ़ना है, तो बढ़ेगा। अगर आप ये सोच के बैठे हो कि अगर आपको कुछ ऐसी एक्सरसाइजेज़ या कुछ ऐसी टिप्स मैं बताऊंगी, और मैंने इस वीडियो में भी बताई है कि सी सेक्शन के पहले तीन चार दिन की जो कुछ एक्सरसाइजेज़ हैं जो हम हिल भी नहीं सकते फिर भी हमें करनी पड़ेंगी अगर आपको अपनी बॉडी को खड़ा करना है तो। मैंने भी की थी, हम सब करते हैं, जिन्हें उनकी गायनें पहले प्रिपेयर करके रखती हैं, या जो लोग हमारे यानी मेरे जैसी और यूट्यूबर्स की या और एक्सपीरियंस लोगों की बातें सुनते हैं वीडियो के थ्रू अपने आसपास, तो वो इस चीज़ को समझते हैं और अप्लाई करते हैं। मैंने भी मतलब बहुत इन्फॉर्मेशन नेट से गैदर की थी और वो मैंने अप्लाई करी है, मैंने इम्प्लीमेंट करी है, इसलिए मैं ये बात आपको बता सकती हूँ।
Then uh, मैं दोबारा आ जाती हूँ डाइट पे। तो उसके बाद मेरा तीन चार बजे करीब मेरे को फिर से थोड़ी सी क्रेविंग सी होती थी। तो मेरी मदर ने आ, मखाने उसके अंदर गुड़ के अंदर भून के रखे हुए थे। उस टाइम पे मेरा थोड़ा सा टाइम ऐसा हो गया था कि मेरा बीपी वगैरह हाई रहने लग गया था और कोलेस्ट्रेटिस था, तो लिवर में भी दिक्कत मेरे को हल्की हल्की लगनी शुरू हो गई थी इतना घी खा के, बिकॉज़ ऑब्स्टेटिक कोलेस्टेटिस में लिवर पे इम्पैक्ट करता है। और डिलीवरी के बाद मेरे को कोई खुजलियाँ कोई दिक्कत तो नहीं हुई, बट इतना सारा ऑयली खाने के बाद कहीं ना कहीं लिवर पे भी उस चीज़ का इफ़ेक्ट पड़ रहा था। सो uh, मेरी मदर को ये चीज़ लगी कि इसका थोड़ा सा घी इंटेक हमें कम कर देना चाहिए कुछ दिनों के लिए। तो मैंने उस चीज़ को इतना नहीं कम किया बिकॉज़ मैं जच्चा हूँ उस टाइम पे और मुझे ज़रूरत थी उस चीज़ का। हमने थोड़ा सा पोर्शन कंट्रोल कर दिया था। मैंने फिर पात और कसार और ये गोंद के लड्डू ना खाकर, जिसमें ज़्यादा घी डलता ऑब्वियस सी बात है, मैंने ये चीज़ें ऐसे कर दी कि मैं मखाने खा रही हूँ, स्विच कर दिए तो घी में रोस्ट कर दिए, उसमें कम घी में मखाने रोस्ट हो जाते हैं। ऐसी चीज़ों पे मैंने स्विच कर लिया। और मैंने वेट अपने घर जाने से पहले चेक किया था, तो मेरा वेट उस टाइम पे सेवेंटी फाइव के आसपास आ चुका था। और वो लास्ट वेट मैंने चेक किया था, वो भी सिर्फ इसलिए क्योंकि डॉक्टर की विज़िट थी, तो वहाँ पे प्रॉपर आपका कार्ड बनता है। फोर्टी डेज़ के बाद की बात बता रही हूँ मैं। उसके बाद से अब तक, आज हृदयांशी सात महीने की है, बीच में एक डेढ़ महीना मैंने कुछ भी नहीं किया। वो टाइम मेरा थोड़ा सा मेरे को लग रहा था कि मेरे सिम्टम्स हैं पोस्टपार्टम डिप्रेशन के, जो मुझे बहुत लेट समझ आए थे पिछले महीने। एंड उस चीज़ पे मैंने काम किया, अपने आप को ब्रेक दिया। उस सारी जर्नी की आपको वीडियो मिल जाएगी मेरे चैनल पे कि मेरे को कैसे फ़ील हुआ कि मुझे पोस्टपार्टम डिप्रेशन हो रहा है। मैं आज आपसे इतने कॉन्फिडेंस से बात कर रही हूँ, पर अगर आप मेरी मई में मेरी वीडियोस देखोगे, मई के मंथ की अगर आप वीडियो देखोगे, तो उसमें मैं बहुत लथार्जी, बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड, इरिटेटेड, मतलब मुझे खुद फील हो रहा था कि शायद मैं कुछ ऐसा कन्वे ना कर दूं जो फ़िलहाल मैं नहीं हूँ। मुझे मेरे बॉडी वेट को लेके, मेरे लुक्स को लेके बहुत ज़्यादा कॉन्शियसनेस हो गई थी, बल्कि मुझे लाइफ में कभी नहीं हुई। सो uh, उस चीज़ से भी मैंने ओवरकम किया बिना किसी मेडिसिन के, बिना uh, किसी के हेल्प के। सिर्फ मैंने अपनी डॉक्टर की बात सुनी और किसी की बात नहीं सुनी। सिर्फ मैंने उनकी बात को फॉलो किया और आप इस वीडियो में प्रॉपर देख सकते हैं। सो, उसके बाद वो एक डेढ़ महीना था जो मैंने कुछ भी खाया ये ना सोच के कि हृदयांशी को क्या इम्पैक्ट करेगा और क्या नहीं। और उसके बाद आज आठ अगस्त को मैंने अपना लास्ट वेट चेक किया था, आज तेरह है आई गेस, और मेरा जो वेट था वो था सेवेंटी वन पॉइंट सेवन। सो मेरा एटी फाइव से सेवेंटी वन तक की जर्नी ये थी। मैंने क्या क्या किया आपके साथ मैंने सारी बातें शेयर की, मेरी डाइट वगैरह क्या रही। और इस वीडियो में मैंने पहले फोर्टी डेज़ की आपके साथ सारी चीज़ें शेयर की हैं। अगली वीडियो में मैं आपसे आफ्टर फोर्टी डेज़ से लेके अब तक की मैंने क्या डाइट ली है और अब जो मेरी करंट डाइट चल रही है उसकी मैं आपको पूरी प्लानिंग बताऊंगी। अगर आपको मेरी इस वीडियो की मेहनत पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए। अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगा और आपको लगा कि आप इस चैनल से कुछ इन्फॉर्मेशन इकट्ठी कर सकते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन ज़रूर। मैं हर थर्सडे और सैटरडे इन्फॉर्मेशन से भरी हुई वीडियोस लेके आती हूँ और मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं थोड़ी सी फ्रीक्वेंट हो जाऊँ। So thank you so much आज की वीडियो के लिए। मैं आपको फिर से याद दिला दूँ, अगर आप weight loss शुरू कर रहे हो तो अपने लिए करना, किसी और के लिए मत करना। आप ब्यूटीफुल हो और आपको किसी और के अप्रूवल की ज़रूरत नहीं है इस चीज़ को एक्सेप्ट करने में कि आप सुंदर हो, चाहे आपका वेट एटीज़ में है या कितना भी हाई है। weight loss करो तो अपने लिए करना, किसी और के लिए नहीं। इसी नोट के साथ मैं आज की वीडियो ख़त्म करती हूँ। आपको कोई भी सजेशन, कोई भी कमेंट, कोई भी कंप्लेन मेरे से करनी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए thank you so much and bye bye. मिलती हूँ अगली वीडियो के साथ। Thank you.